BHIE 142, ठीक है, आधुनिक जापान का इतिहास, इसका चैप्टर नंबर फर्स्ट है और यूनिट नंबर हमारा फर्स्ट क्या रहेगा, आधुनिक जापान का मूल आधार। ठीक है, यानी जो आधुनिक जापान है जिसको हम पढ़ने जा रहे हैं, जापान का इतिहास यानी जापानीज हिस्ट्री जो हम पढ़ने जा रहे हैं, उसका ये पहला चैप्टर रहेगा और पहली क्लास है। और आज से मैं इसको शुरू कर रहा हूँ और लगातार ये क्लास चलती रहेगी डेली बेसिस पे। ठीक है, तो इसमें आप जो पहला चैप्टर रहेगा, अगर मैं इसमें बात करूँ तो सबसे पहले 1.2 पूर्व एशिया और उसके पड़ोसी। पूर्व एशिया का मतलब होता है कि भाई जो जापान है वह पूर्व एशिया में स्थित है। ठीक है, और जापान के पड़ोसी कौन-कौन से देश है इसके बारे में। फिर जैसे जापान का भौगोलिक वातावरण, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आने वाला क्वेश्चन है, ठीक भाई, जापान का भौ-, भौगोलिक वातावरण क्या है, ठीक है, वहाँ की ज्योग्राफी कंडीशन क्या है जापान की। ठीक है, उसके बाद अगर बात करूँ जो अगला रहेगा 1.4, अगर आप देखेंगे जापानी इतिहास के अध्ययन के लिए दृष्टिकोण, ये इंपॉर्टेंट है भाई। जैसे जापानी इतिहास का जो अध्ययन करते हैं उसके लिए कौन-कौन सा दृष्टिकोण है, या आप कह सकते हो जापानी इतिहास में काल, काल अवधिकरण, यानी जैसे आपने सुना होगा नहीं कि हमारा जो इतिहास है, भारत का जो इतिहास है, हमने उसको तीन भागों में बांट, बांट रखा है ना, एशियंट हिस्ट्री, मिडिवल हिस्ट्री और मॉडर्न हिस्ट्री। उसी प्रकार से जो 1.5 है जापानी इतिहास में काल अवधिकरण, यानी जापान, जापान का जो इतिहास है उसमें काल अवधिकरण यानी समय का बंटवारा कैसे किया गया है, इसके बारे में बताया गया है। ठीक है, 1.6 जो आपका रहेगा शास्त्रीय जापान का निर्माण, एक क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है, यानी जापान का निर्माण कैसे हुआ, इसको लेकर के क्वेश्चन है भाई, जापान का निर्माण कैसे हुआ। ठीक है, 1.7 अगर आप देखेंगे प्रतिस्पर्धा शक्तियां, यानी जापान में जो प्रतिस्पर्धा शक्तियां रही, जैसे सम्राट है या धार्मिक स-, समूह है या योद्धागण कैसे रहे उनके बारे में। ठीक है, तोकुगावा शासन जो होता है बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, इसको लेकर के कई बार तोकुगावा आखिर होता क्या, जैसे हमारे, हमारे देश में सुनते होगा ना, जैसे मौर्य काल है, गुप्त काल है या दिल्ली सल्तनत काल है, आप सब पढ़ते होंगे ना, मुगल काल है, उसी प्रकार से तोकुगावा शासन काल है। ठीक है, तो तोकुगावा शक्ति का उद्भव कैसे हुआ, इस अगर पहले चैप्टर की अगर मैं बात करूं तो इसमें मेरी तरफ से अगर आप देखेंगे तो 1.4 1.5 इंपॉर्टेंट रहेगा, शास्त्रीय जापान का निर्माण ये इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद आपका जो इंपॉर्टेंट रहेगा तोकुगावा शासन की शक्तियों का उद्भव, यानी जो भाई तोकुगावा शासन था उसका उद्भव किस प्रकार से हुआ है। हिदोइशी 1.9 अगर आप देखेंगे, हिदोइसी, हिदोइशी एक सामान्य जन जो जापान का शासक बना, ये वहाँ का सा-, आम आदमी था और आगे चल कर के जापान का शासक बनता है। तो ये तोकुगावा शासन की शक्तियों का उद्भव कैसे हुआ, शास्त्रीय जापान का निर्माण, ये इंपॉर्टेंट है, यानी 1.4 1.5 1.6 और आपका जो रहेगा 1.11, ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। लेकिन अन्य जितने पॉइंट हैं हमें उनको भी पढ़ना चाहिए ताकि हम जापान का जो इतिहास पढ़ रहे हैं हम उसको अच्छे से समझ सकें। जो जो मैंने पॉइंट बताए एग्जाम की पॉइंट ऑफ व्यू से इनको ज़रूर पढ़ के जाइएगा, ठीक है। बाकी तो हम सभी चैप्टर पूरा किताब ही पढ़ेंगे बुक को और अच्छे से, ठीक है। तो 1.2 सबसे पहले हम लेते हैं, जैसे उसमें क्या है, पूर्व एशिया और उसके पड़ोसी। जापान जो है पूर्व एशिया में स्थित है, ठीक है। तो 1.2 में देखिएगा, आ, देखो यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है, यानी ध्यान रखना या जानना महत्वपूर्ण है कि जापान चार मुख्य द्वीप, यानी जो जापान है वह चार द्वीपों से और अन्य छोटे द्वीपों से, नहीं भाई जापान के आसपास छोटे छोटे द्वीप हैं, ठीक है, द्वीपों से बना, जो प्राकृतिक रूप से महाद्वीप की मुख्य भूमि से अलग थे, लेकिन उनके प्रभाव से अलग नहीं थे। यानी कह सकते जापान जो है वह चार मुख्य द्वीपों से और अन्य अन्य छोटे महाद्वीप द्वीपों से बना हुआ है, जो महाद्वीप की मुख्य भूमि पर थे, लेकिन इसके प्रभाव से अलग नहीं। जापानी लोग समुद्रिक संबंधों के माध्यम से मुख्य रूप से भूमि से जुड़े थे। यानी जापान जो है वो भाई कह सकते हो कि चारों तरफ से समुद्री इलाके से या द्वीपों से घिरा हुआ है और मुख्य रूप से भूमि से जुड़ा हुआ। आगे देखिएगा, जापान और कोरिया प्रायद्वीप के बीच स्थित, अगर यानी जापान के आसपास कौन सा देश है, यहाँ पर सिंपल आपको पता चला होगा, जापान और कोरिया प्रायद्वीप, यानी जापान के पास भैया कौन सा द्वीप है, कोरिया के बीच स्थित युत्सुशिमा का जलमग्न रुद्ध केवल 120 मील चौड़ा है, इसलिए कोरिया के साथ संबंध जापानी द्वीप में लोगों, विचारों और व्यापार के लिए प्रवेश के लिए महत्वपूर्ण। कह रहे हैं भैया कि अगर आपको जापान जाना है तो आप कोरिया के रास्ते जा सकते हैं। अगर किसी व्यक्ति को जापान जाना है तो वह कोरिया के रास्ते जा सकता है कि इससे जाना आसान होगा, क्योंकि कोरिया के जो संबंध है वह जापान के लोगों के साथ बहुत अच्छे हैं, क्योंकि उनके पास है। कोरिया के लोग जैसे हैं या उनके जो विचार हैं वह एक प्रकार से जैपनीज हैं, जापान की तरह ही हैं। इस अवधि में पूर्वी चीन सागर को पार करना खतरनाक था। यानी पहले जो था, अगर किसी व्यक्ति को जापान जाना होता था तो पूर्वी चीन सागर से अगर उसको जापान जाना पड़ता था तो भैया वह मुश्किल था, लेकिन वो कोरिया के रास्ते जा सकता था। इसलिए जापान आधे संपर्क से अछूता था। यानी पहले क्या था, क्योंकि आपको पता हो कि जापान चीन, अगर आप देखेंगे तो ये जो पूर्वी चीन सागर है इससे जाना था, लेकिन पूर्वी चीन सागर को से जाना बहुत खतरनाक माना जाता है। ये कह सकते हो भाई समुद्र में नाव डूब सकती थी या समुद्री लुटेरों का डर बना रहता था।
पहले जापान जो था वह बहुत ज़्यादा अछूता था, यानी वहाँ इतना ज़्यादा संपर्क नहीं हो पाता था पूरे देश का या पूरी दुनिया का कह सकते हो, ठीक है। अ, देखो चीन द्वारा आक्रमण की संभावना से बचा हुआ था, यानी जो जापान था, जापान जो पूर्वी चीन सागर को पार करना मुश्किल माना जाता था, इसलिए कह सकते हो कि जापान बहुत सारे जो आक्रमण उस पर हो सकते थे उनसे बचा हुआ था और चीन के आक्रमण से भी बचा हुआ था, जो इस क्षेत्र की प्रमुख राजनीतिक और संस्कृत सांस्कृतिक शक्ति थी, ठीक है। जापान महाद्वीप से जुड़ा हुआ था लेकिन राजनीतिक हस्तक्षेप से सुरक्षित था। देखो जापान जो था वह क्या था भैया, महाद्वीप से जुड़ा हुआ है, लेकिन राजनीतिक हस्तक्षेप जापान में पहले बहुत ज़्यादा नहीं था। यानी कह सकते हो कि जापान जाना या दक्षिण चीन, कह सकते हो कि पूर्वी चीन सागर को पार करना, जापान जाना बहुत मुश्किल था। यानी वहाँ पर ना तो बहुत ज़्यादा आक्रमण हुए, यानी पॉलिटिकल यानी राजनीतिक हस्तक्षेप जा, जापान में हमें नहीं दिखाई पड़ता है, क्योंकि क्या था कि वह द्वीप से जुड़ा तो वहाँ पर आना जाना थोड़ा मुश्किल था, ठीक है। देखिएगा समुद्री मार्गों ने जापानी द्वीपों को दक्षिण एशियाई पूर्व से जोड़ा, यानी जापान जो था वह समुद्री मार्गों से किससे जुड़ा हुआ है, दक्षिण पूर्व एशिया से जुड़ा हुआ है, ठीक है। आधुनिक समय में जापान की श्रेष्ठता और एशिया के नेता के रूप में इसकी भूमिका का दावा करने वाले राष्ट्रों ने तर्क दिया है कि जापानी सभ्यता को एशियाई सभ्यता के द्वारा आकार दिया गया। कहा जाता है कि जो जापान है, जापान में जो सभ्यता और संस्कृति है वह एशिया से गई है। कहाँ पर? दक्षिण पूर्व एशिया से गई है, ठीक है। ये दावा करते हैं दक्षिण पूर्व एशिया के जो आधुनिक जापान है या जापान जो इतना श्रेष्ठ बन रहा है वह दक्षिण पूर्व एशिया की संस्कृति गई है। चूंकि लेकिन चूंकि यह कभी उपनिवेशित नहीं हुई इसलिए इसने कभी तत्वों का सबसे अच्छा संरक्षण। देखो जापान कभी भी किसी का उपनिवेश नहीं बना, किसी ने इसको उपनिवेश अपना नहीं बनाया। रीजन क्या था कि भाई वहाँ पर आना जाना मुश्किल था। अब मान लो सिंपल सी अगर हम बात करूँ कि किसी का घर पहाड़ी पर हो तो आदमी नहीं जाएगा भैया कौन पहाड़ चढ़े। जैसे मान लो कोई आदमी चोर है, चोर को अगर चोरी करनी है तो आसपास के घरों में कर लेगा, जो समतल मैदान में है आसपास रहेगा वहीं करेगा ना। अब दूर दुर्गम स्थान पे कोई नहीं जाना चाहता ना, तो इसलिए कह सकते हो कि वह बहुत ज़्यादा उपनिवेश नहीं रहा और कई सारे हस्तक्षेप से भी जापान बचा रहा। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि क्षेत्र में सबसे सबसे विकसित सभ्यता के रूप में चीन ने पूर्व और दक्षिण पूर्व एशिया का शक्तिशाली प्रभाव पड़ा। यानी कह सकते हो कि जापान पर सबसे ज़्यादा जो प्रभाव पड़ा है वह चीन का प्रभाव पड़ा है। कहाँ का? चीन का, क्योंकि चीन के आसपास है कह सकते हो, और दक्षिण पूर्व एशिया का जो प्रभाव है वह हमें जापान पर या उसकी सभ्यता संस्कृति पर हमें दिखाई पड़ता है। चीनी भाषा अभिजात वर्ग की भाषा बन गई। नहीं भैया जापान में ना चीनी भाषा जो थी अभिजा, अभिजात वर्ग का मतलब होता है कि अमीर वर्ग, पैसा वाला वर्ग, ठीक है, अमीर लोग थे उनकी भाषा बनी, ठीक है।
आगे देखिए, जापान, कोरिया और वियतनाम, तीन देशों का हम नाम ले रहे हैं, जापान, कोरिया और वियतनाम में चीनी धार्मिक और दार्शनिक विचारों को अपनाया गया। यानी जो जैसे जापान है, कोरिया और वियतनाम है, यहाँ पर चीनी विचार हैं या चीनी धार्मिक विचार हैं, उनका प्रभाव पड़ा और अनुकूलित किया। इन संबंधों ने एक समान भाषा और मूल्यों को भावना भावना पैदा की, लेकिन तत्वों और टकराव को भी पैदा किया, क्योंकि प्रत्येक ने चीनी राजनीतिक नियंत्रण और उसके विचारों के प्रभुत्व से अपनी स्वायत्तता को अलग बनाए रखने के लिए संघर्ष किया। कह सकते हो कि चीन पर, चीन का जो प्रभाव है वह हमें जापान पर ज़्यादा दिखाई देता है। चीन का धार्मिक प्रभाव हो या उसका सांस्कृतिक सांस्कृतिक प्रभाव हो, वह हमें चीन पर, सॉरी, जापान पर ज़्यादा दिखाई पड़ता है। किसका? चीन पर। यानी चीन की जैसे सभ्यता है, संस्कृति है, कल्चर है, वहाँ का जो विचार है वह जापान पर दिखाई पड़ता है। जैसे हम बात करें, जैसे जापान है, कोरिया है और वियतनाम है, इन पर चीनी धार्मिक और दार्शनिक विचारों का प्रभाव पड़ा है। लेकिन कह सकते हो, लेकिन फिर भी जापान, कोरिया और जो वियतनाम जैसे देश हैं, अपनी स्वायत्तता, अपनी स्वतंत्रता और अपना एक प्रभुत्व बनाने में इन्होंने संघर्ष किया है। यानी कह सकते हो कि जापान पर चीन का प्रभाव रहा है, वहाँ का राजनीतिक प्रभाव एक नहीं कह सकते धार्मिक प्रभाव या वहाँ का दार्शनिक प्रभाव जापान पर पड़ा है। लेकिन कह सकते हो जापान हो या कोरिया हो, वियतनाम जैसे देश हैं, इन्होंने अपनी धार्मिक स्वायत्तता बनाए रखने, सॉरी राजनीतिक कह सकते हो, धार्मिक कह सकते हो, अपनी स्वायत्तता स्वतंत्रता बनाए रखने के लिए इन्होंने लगातार संघर्ष किया है। ओके, अगला जो हमारा पॉइंट है 1.3, जापान का भौगोलिक वातावरण। भैया जो जापान है वहाँ का भौगोलिक वातावरण कैसा है, ठंडी गर्मी कितनी पड़ती है, बरसात कितनी होती है, पहाड़ों में है, कहाँ पर है, कैसा जापान है, इसकी हम बात करेंगे। यानी जापान की जलवायु कैसे है, इन्वायरमेंट कैसा है, इसको देखते हैं। ठीक है, देखिएगा जापान, जापान के बारे में इतिहास का अध्ययन करते समय भूगोल को समझना महत्वपूर्ण है। कहा जा रहा है कि जब भी हम इतिहास को पढ़ते हैं तो हमें भूगोल को समझना बहुत ज़्यादा जरूरी। देखो हर जगह की जो ज्योग्राफी कंडीशन है, यानी कह सकते हो जो भौगोलिक वातावरण होता है वह बहुत प्रभाव करता है। एक तो बात भौगोलिक वातावरण क्या करता है, अरे भैया जहाँ का जैसा भौगोलिक वातावरण होता है वैसे वहाँ के लोग, लोगों का कपड़ा होता है, वैसे वहाँ का पहनावा होता है, संस्कृति वैसे बन जाती है ना। यानी इतिहास का अध्ययन करते समय भूगोल को समझने, यानी जापान का हम पढ़ने जा रहे हैं तो उससे पहले जापान के भूगोल को समझना बहुत ज़्यादा जरूरी, क्योंकि यह परिभाषित करता है कि निवासियों के लिए क्या संभव है। अरे भैया जैसे वातावरण रहेगा वैसे निवासियों के लिए क्या संभव है। जापानी द्वीप अपेक्षाकृत हाल का ही निर्मित है, यानी जापान जो है का जो द्वीप है वह भी हाल में ही निर्मित हुआ है या बना हुआ। यह प्रक्रिया केवल कुछ पंद्रह मिलियन साल पहले शुरू थी। यानी कह सकते हैं जो जापान है वह पंद्रह मिलियन साल पहले बना है या पंद्रह, यानी जापान जो द्वीप है वह पंद्रह मिलियन साल पहले शुरू हुई थी। लेकिन जैसा कि हम इन द्वीपों को जानते हैं यह ज़्यादातर दो पाँच मिलियन वर्षों के दौरान निर्मित हुए हैं। यानी जापान जो कह सकते हो जापान का जो द्वीप है दो से पाँच मिलियन वर्षों के बीच ही यह निर्मित हुआ। यानी अभी हालिया समय में जापान जो द्वीप है उसका निर्माण हुआ है। इन द्वीपों की रचना जो है चार वर्तनिक प्लेटों, प्लेट जो के टकराहट से हुई। यानी जब अरे कहीं पर भूकंप आ जाता है ना, बोलते नहीं कि भाई धरती के नीचे जो प्लेटें हैं टकरा रही हैं, ठीक है, से हुआ। ये टकराव भूकंप और ज्वालामुखी विस्फोट के उत्पादन के जरिए रखते नहीं कह सकते कि जापान का जो निर्माण हुआ, जापान का जो द्वीप है भैया वो भूकंप और ज्वालामुखी की विस्फोट, वैसे भी सुना होगा ना जापान में भूकंप बहुत आता है ना, सुना होगा तुम सबने ना भैया जापान में भूकंप बहुत आता है, ठीक है। वहाँ के लोग जो होते हैं टेम्प्रोरी घर बनाते हैं, यानी घर बना वैसा भैया भूकंप आ जाए गिर जाए तो कोई दुख ना हो, ठीक है,
हाँ सर उनकी संरचना ही ऐसी करते हैं कि वो तुरंत ही खड़ा कर दे वो।
ठीक है। ये टकराव भूकंप और ज्वालामुखी विस्फोटों का उत्पादन जारी रखते हैं। इसी अस्थिर स्थिति से नियत काल की आपदाओं को जन्म दिया है, जिसके परिणाम स्वरूप निवासियों को इन बारंबार आने वाली आपदाओं का पूर्वानुमान और सामना करने के लिए सीखने के लिए मजबूर मजबूर किया। यानी कह सकते हो भैया जापान में हमेशा भूकंप आता रहता है और वहाँ के जो निवासी हैं, यानी वहाँ के जो लोग रहने वाले लोग हैं, ये जो आपदाएं बार बार आती हैं इनसे अभ्यस्त हो चुके हैं या इनको सीख चुके हैं। अब मान लो बार बार भूकंप आ रहा तो उसका किसका घर बनाएगा, लकड़ी का घर बना लेगा या बांस का घर बना लेगा, ठीक है। अरे लकड़ी बांस का घर गिर जाएगा तो दुख नहीं होगा, अरे पक्के घर नहीं बनाएंगे ना, या अब तो भूकंप रोधी घर बनता, वो कितना होता हो तो मुझे पता नहीं है। यानी वहाँ जापान में है भैया नियमित काल पर ज्वालामुखी फटता रहता है, भूकंप आता रहता है और जापान के लोग इस प्रकार के प्राकृतिक चीज़ों से सीख चुके हैं या अभ्यस्त हो चुके हैं, ठीक। आगे देखो पूर्व और दक्षिण, देखो पूर्व और दक्षिण पूर्व एशियाई क्षेत्र हिमयुग यानी ग्लेशियर से प्रभावित नहीं थे और क्योंकि जापानी द्वीप समूह विभिन्न अवधियों में महाद्वीप मुख्य भूमि से जुड़ा हुआ था, इस क्षेत्र इससे इस क्षेत्र में जैविक प्रचुर संपदा का लाभ मिला। यानी कह सकते हैं जापान में एक चीज़ है कि वहाँ पर जैविक जो है यानी वंश यानी संपदा बहुत ज़्यादा, यानी नेचुरल जो चीज़ें हैं वो ज़्यादा हैं, जैविक प्रचुर मात्रा में मिलते हैं, ठीक है। रिसोर्स हैं ज़रूर जापान में। अरे भूकंप आता तो ज़रूर है भाई, भूकंप आता तो घर वर गिर जाता है, ये सब हो जाता है, लेकिन वहाँ पर रिसोर्सेस हैं, इसका लाभ जापान को मिला है।
अरे भाई हर जगह का हानि लाभ होता है, जहाँ पर भूकंप आएगा, अब जैसे मान लो कि जैसे कश्मीर है, कश्मीर में सेब वेब का खेती हो जाता है। अब मान लो कि कश्मीर में रोज़ बर्फ़ गिर रहा है तो कुछ फ़ायदा है कुछ हानि है, तो हानि लाभ तो हर जगह होता है। तो वही कह रहे हैं कि अगर जापान में भैया डेली भूकंप आता है तो ये ज्वालामुखी फट रहा है, तो क्या हो रहा है इससे <coughs> यानी उनका वहाँ का जैविक प्रचुर संपदा का लाभ। उदाहरण के लिए उत्तरी अमेरिका के वाणिज्य की दृष्टि से उपयोगी देसी वृक्षों की 250 किस्में, यानी वहाँ कह सकते हो कि ऐसे जो देसी वृक्ष हैं उनकी 250 की, की देखो यहाँ से 250 वृक्ष की किस्में का मतलब ये नहीं कि 250 पेड़ हैं, 250 वैरायटी की वृक्ष हैं, ठीक है। जबकि जापान में ऐसे वृक्षों की 500 किस्में हैं, यानी कह रहा है कि अगर अमेरिका में 250 वृक्षों की किस्में पाई जाती हैं तो जापान में 500 पेड़ों की किस्में पाई जाती हैं वृक्ष। यह विकास के लिए एक समृद्ध संसाधन है, लेकिन साथ ही प्रकृति ने जापान को विकास के दौरान कई तरह से प्रतिक्रिया देने की अनुमति दी। देखो यानी जापान अगर कह सकते हो कि भैया वहाँ पर बहुत प्रचुर जैविक जैविक प्रचुर संपदा है और पेड़ों की बहुत ज़्यादा प्रजातियाँ पाई जाती, 500 ज़्यादा पेड़ों की प्रजातियाँ पाई जाती है, तो वहाँ कह सकती हूँ वहाँ की जो प्रकृति है वहाँ बार बार उससे एक क्रियाकलाप यानी भूकंप आता है, इस प्रकार के ज्वालामुखी पटना, ये चीज़ें भी वहाँ पर होती रहती हैं। आगे देखिए जापान का भूभाग, आगे देखिएगा इसमें क्या है, जापान का भूभा भूभाग 80% पहाड़ी है, यानी जापान जो है पूरा 80% कैसा है, पहाड़ी इलाका है, ठीक है, 80% पहाड़ी है। और ये पहाड़ औसतन 2 से 3 हजार मीटर की ऊंचाई पर हैं और खड़े ढलान वाले, खड़े ढलान का मतलब समझते हो, यानी नीचे खड़े ढलान का मतलब सीधा, ये नहीं कि बीच बीच में पहाड़ी है, यानी जैसे कहते नहीं कि भाई सीधा चढ़ाई है या ढलान, यानी सीधा सपाट है, ठीक है, बोल रहे हैं। यहाँ पर अस्सी परसेंट पहाड़ी है और ये 3 से 4 हजार ऊंचाई के हैं और खड़े ढलान वाले हैं। सकरी घाटियों के पहाड़ी भागों में जल धाराएँ हैं, यानी वहाँ की जो घाटियाँ हैं वहाँ की सकरी, सकरी का मतलब बहुत आ, बहुत ज़्यादा आने जाने का रास्ता कम है, ठीक है, सकरी का मतलब छोटी है या कह सकते हो कम उनकी वो है, ठीक है, जो उग्र धारा में बहती हैं। इससे जल प्रबंधन को बहुत महत्वपूर्ण बना दिया है और इससे परिष्कृत जल प्रबंधन तकनीकी, यानी जापान में कह सकते हो कि जल प्रबंधन जो है वह तकनीकी बहुत विकसित हुई। 80% पहाड़ी इलाका है, खड़ी ढलाने हैं। जल प्रबंधन तकनीकी जापान में बहुत बेहतर है। कौन सी तकनीकी? जल प्रबंधन, पानी का, ठीक है, बहुत अच्छा है। कृषि विकास काफ़ी हद तक मैदानी इलाकों तक सीमित है, यानी भैया जापान में जो खेती है वह वहीं होती है जहाँ पर मैदानी, पहाड़ों में तो खेती होती नहीं। यानी जापान में जब 80% पहाड़ी है तो बचा 20%, यानी खेती जापान में सिर्फ 20% ही है। इसलिए जापान में ज़्यादातर आप देखते होगे कि वहाँ पर आ, कार और मशीनी बहुत, यानी टेक्नोलॉजी जापान बहुत आगे है भैया। जिसके यहाँ पर 20% खेती होगी तो आप समझ सकते हो ना, 80% तो पहाड़ी इलाका है उनका, ठीक है, यानी खेती बहुत कम है। देखिए, लेकिन स्थानांतरित कृषि यानी स्वीडि स्वीडिनिस खेती यानी झूम खेती को व्यवहार, झूम खेती का मतलब होता है कि जो बदल बदल करके खेती करते हैं ना, उसी को झूम खेती। वहाँ पर कौन सी खेती जापान में होती है भैया? झूम खेती। क्या होती है? झूम खेती। खेती कम होती है, ट्वेंटी परसेंट ही, यानी जापान का ट्वेंटी परसेंट इलाका ही मैदानी है जहाँ पर खेती है। और खेती जापान में कौन सी होती है भैया? झूम खेती होती है, ठीक है, व्यवहार में लाया गया है। ईंधन, चारा और घास पात के लिए खड़ी पहाड़ियों पर खेती करने से अपरदन होता है, यानी कहते हैं कि जैसे ईंधन हो गया, चारा हो गया, घास पात, खड़ी पहाड़ियों, अपर्दन, अपरदन का मिट्टी का कटाव ही बोलते हैं, अपरदन होना, ठीक है, मृदा अपरदन जिसे बोलते हैं, यानी भूमि का कटाव ज़्यादा होता है। बाढ़ आती है क्योंकि पहाड़ियों के ढलान अपने वन आवरण से वंचित हो जाते हैं, यानी कह सकते हैं कि जापान में जब ज़्यादा खेती होती है ना तो वहाँ पर क्योंकि बाढ़ आती है और भूमि का कटाव ज़्यादा है, पेड़ और टूट जाते हैं, ठीक है। इससे वन वनाच्छिद क्षेत्र को बनाए रखने के प्रयासों को भी जन्म दिया है। आज भी जापान का सत्तर प्रतिशत भाग वनाच्छिद है, यानी वन रहित है, यानी वन है वहाँ पे, ठीक है। यहाँ जलवायु बड़े पैमाने पर हल्की सर्दी और उष्मा ग्रीष्मकालीन है, यानी जापान में जो है हल्की भैया हल्दी सर्दी, हल्की सर्दी पड़ती है और गर्मी ज़्यादा पड़ती है। यानी जापान में जो ठंडी होती है हल्की पड़ती है, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं मौसम है, बहुत ज़्यादा ठंडी नहीं पड़ती है, ठीक है। उष्मा ग्रीष्मकालीन है, यानी वहाँ की उष्मा जो गर्मी पड़ती है, जो तट के साथ जड़ोद जलोढ़ मैदानों से संचित चावल की खेती करनी, यानी जापान में क्या है, जलोढ़ मिट्टी होती है। जलोढ़ आपने सुना ना, जैसे दोमट मिट्टी है, लाल मिट्टी है, वो जलोढ़ भी एक मिट्टी होती है, जलोढ़, ठीक है। और वहाँ पर चावल की खेती की अनुमति, यानी चावल की खेती जापान में होती है। खेती किसकी होती है? चावल की खेती। और खेती कौन सी खेती करते हैं? झूम खेती। और वहाँ पर खेती बहुत कम है, बीस परसेंट ही इलाका ऐसा है जहाँ पर खेती हो सकती है, ठीक है। आगे देखिएगा, चावल की खेती प्रमुख रही है क्योंकि यहाँ प्रति हेक्टेयर एक उच्च कैलोरी की उपज होती है। इसके बावजूद कि जापान में केवल बीस परसेंट बता दिया ना, जापान में भैया केवल 20 परसेंट भूमि ही खेती की योग्य है, फिर भी वहाँ पर कह सकते हो कि यहाँ प्रति हेक्टेयर में एक उच्च कैलोरी की उपज होती है। यानी कह सकते हो कि धरती कम है लेकिन वहाँ पर पैदावार बहुत ज़्यादा होती है, और ज़्यादा जो पैदावार किसकी करते हैं, चावल की। आपको पता होगा कि पानी बहुत ज़्यादा है, बाढ़ आती है तो चावल कहाँ पर उत्पन्न होता है, जहाँ पर पानी, चावल के लिए पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है ना भाई। धान को सबसे ज़्यादा किसकी ज़रूरत पड़ती है, पानी की। यानी 20 परसेंट ही खेती हो और चावल की खेती जापान में क्या होती है, ज़्यादा होती है। ध्यान रखना इस बात का, ठीक है। इसलिए जापान ऐतिहासिक रूप से उच्च आबादी को आश्रय देने में सक्षम रहा है। यानी जापान में भैया चावल की खेती हो रही है और बहुत ज़्यादा चावल, इसलिए वहाँ की जो आबादी है उसको आश्रय देने में या उसको खान पान देने में या उसका गुजर बसर होने में जापान सक्षम हुआ है। ज्वालामुखीय मिट्टी काफ़ी हद तक अम्लीय थी। यानी जापान में तुम्हें पता कि वहाँ पर ज्वालामुखी आते हैं और ज्वालामुखी जब आते हैं वहाँ की जो मिट्टी है क्या होगी, अम्लीय होगी। अम्ल का मतलब क्या होता है, अम्लीय हो गई, ठीक है। यानी कह सकते हो थोड़ा एक प्रकार से अम्ल ज़्यादा हो गया मिट्टी में, कहाँ पर, जापान में, ठीक है। लेकिन उर्वरकों के व्यापक उपयोग से इसमें सुधार, नहीं जापान की जो मिट्टी है कैसे अम्लीय है, अम्लीय मिट्टी में बहुत ज़्यादा कुछ होता नहीं, लेकिन जापान में लोगों ने क्या किया है, उर्वरक यानी भैया खाद वाद का बहुत ज़्यादा प्रयोग किया है, इससे जापान में क्या भैया जो मिट्टी हुई है उसमें सुधार आया। यह आवश्यकता आवश्यक इस तथ्य के कारण थी कि आधुनिक जापान, आधुनिक समय में जापान दुनिया में रसायन उर्वरकों का सबसे बड़ा उपयोगकर्ता बन गया। यानी जापान में कह सकते हो कि जो रसायन है, यानी धरती में जो भाई भूमि पर खेती करते समय जो खाद बोई जाती है या जो खाद डाली जाती है, उसमें कह सकते हो सबसे बड़ा क्या है कि जो रसायन है, यानी खेती में जो रसायन यूज होते हैं उनका सबसे बड़ा उपयोग करता है। यानी जापान में सबसे ज़्यादा केमिकल यूज होते हैं। कहाँ पर, खेती में। खेती में इतना ज़्यादा केमिकल और रसायन क्यों यूज रहे, क्योंकि वहाँ की मिट्टी क्या अम्लीय है, यानी खेती मिट्टी तो बीस परसेंट इलाकों में खेती होती है जितना है, लेकिन वहाँ पर खेती ऐसी है, मिट्टी ऐसी अम्लीय है, तो उसके लिए रसायन बहुत ज़्यादा यूज होते हैं। समुद्री संसाधन हमेशा से ही भोजन के लिए महत्वपूर्ण स्रोत रहे। यानी जापान क्या है, एक समुद्री इलाका या समुद्री है, तो वहाँ पर कह सकते हैं जो समुद्री संसाधन है वह जापान के लिए महत्वपूर्ण स्रोत रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर बताएगा। अगला जो हमारा है पॉइंट रहेगा 1.4 है, ठीक है। जापानी इतिहास के अध्ययन के लिए दृष्टिकोण, यानी जापान का अगर हम इतिहास पढ़ते हैं तो उसके लिए हमें कौन-कौन सा दृष्टिकोण है, इसको देखिएगा। आधुनिक जापान के ऐतिहासिक विकास के बारे में हमारी समझ को विभिन्न प्रकार के ऐतिहासिक स्रोतों को, यानी जा, अगर हम आधुनिक जापान को पढ़ने जा रहे हैं तो उसके लिए क्या है, हमारी सोच को बेहतर बनाए कई प्रकार के ऐतिहासिक स्रोत हैं, जिसे पश्चिम मिशनरी का वर्णन, यानी जापान का वर्णन जो मिशनरी है, यानी जो पश्चिम का मतलब होता है कि भाई जो अमेरिका है और जो यूरोप है, यूरोप के लोग जापान का वर्णन कैसे करते हैं, जापानी लेखन और पश्चिम, यानी जापान के लोग जापान के बारे में क्या कहते हैं, पश्चिम के लोग, विशेष रूप से अमेरिकी विद्वानों ने क्या कहा जापान के बारे में, क्षेत्र अध्ययन दृष्टिकोण जो अमेरिका में द्वितीय विश्व युद्ध के बाद अवधि में विकसित हुआ, इस विचार पर आधारित था। एशिया के विभिन्न देश थे और उनके समाजों को समझने के लिए द्विभाषियों की आवश्यकता थी। इस दृष्टिकोण ने देश को पृथक तत्व में देखा। जापान की असाधारणता, जापान की असाधारणता पर बल देते हुए यहाँ पर है, इस पर बल देते हुए कह कह सकते हो कि उसे पृथक रूप में जापान की धर्म और दार्शनिक परंपराओं के माध्यम से परिभाषित, यानी जापान को ज़्यादातर जो लोग परिभाषित करते हैं धर्म और दार्शनिक परंपराओं के कारण, यानी कह सकते हो कि जापान को लेकर के जापान के लोग या एशिया के अन्य देश या अमेरिका के या अन्य लोगों ने क्या जापान पर साधारणतः जापान के बारे में जो बात होती है, अगर जापान का वर्णन किया जाता है तो धर्म और दार्शनिक परंपराओं के माध्यम से इसको परिभाषित, यानी जापान का जो जब वर्णन किया जाता है, जापान का जो अध्ययन का दृष्टिकोण है क्या भैया, धर्म और दार्शनिक परंपरा के माध्यम से किया जाता है। कौन सी परंपरा? धर्म और दार्शनिक परंपराओं के पे किया। इससे जापान को समझने का प्रयास किया जो अन्य एशियाई देशों के विपरीत आधुनिकीकृत हो गए हैं। यानी कह सकते हो जापान को अगर समझा जाता है तो धर्म और दार्शनिक परंपराओं के अकॉर्डिंग इसको समझने का प्रयास किया जाता है। इसने बौद्धिक परंपराओं को उत्तरी की तलाश की और विकास को रोकने में उपनिवेशवाद की भूमिका जैसे कारकों की अनदेखी की। यानी कह सकते जापान का जब हम वर्णन करते हैं, जापान को जब हम समझने की कोशिश करते हैं तो उपनिवेशवाद की जो भूमिका है इसको हम नज़रअंदाज कर देते हैं। उपनिवेशवाद आप समझते होंगे ना, कॉलोनिज्म हम जिसे बोलते हैं, उपनिवेश बना लेना, उसकी भूमिका को। नहीं, जापान को, जापान को इतिहास का अध्ययन का दृष्टिकोण कौन कौन सा है? पश्चिम मिशनरी दृष्टिकोण, ध्यान रखना जो मैं बता रहा हूँ, जापानी लेखन दृष्टिकोण, ठीक है, अमेरिकी विद्वान लेखन दृष्टिकोण और क्षेत्र अध्ययन दृष्टिकोण। ये कुछ दृष्टिकोण है यहाँ पर बताए गए ना, पश्चिम मिशनरी दृष्टिकोण, जापानी लेखन दृष्टिकोण, अमेरिकी विद्वान लेखन या क्षेत्र अध्ययन दृष्टिकोण, ठीक है, इसका याद ध्यान रखना, ठीक है। आगे देखेगा, जापान में रूढ़िवादी विचारों ने अपने विचार पौराणिक कथाओं जैसे निहोन सो, से, सोकी के इतिवृत्त और प्राचीन मामलों में रिकॉर्ड किया पर आधारित है। यानी जापान में, जापान में जो विचार हैं क्या भैया, वह रूढ़िवादी जो विचारक थे, जापान में जो रूढ़िवादी विचारक थे उन्होंने पौराणिक कथा, पौराणिक कथा समझते हो कि जो हमारी जो कथाएँ होती हैं, जो हमारे धार्मिक ग्रंथों में कथाएँ लिखी रहती हैं, उन पर आधारित है, यानी रूढ़िवादी विचारक। इन ग्रंथों में लिखा है कि द्वीप देवता देवता द्वारा बनाए गए थे, यानी भाई जापान के जो रूढ़िवादी विचारक हैं या जापान की जो कथाएँ हैं वो बताती हैं जापान का जो द्वीप है उसको भैया देवताओं ने बनाया है, देवता देवता भगवान गॉड ने बनाया है। यानी जापान के रूढ़िवादी विचार का बताते हैं भैया जो जापान के द्वीप है उसको देवता बनाए थे। सूर्य देवी ने अपने पौत्रों को देश पर शासन करने के लिए भेजा है। यानी जापान पर, यानी जापान पर जो रूढ़ी रूढ़िवादी विचारक हैं, पुराने जो सोच वाले विचारक हैं, वो कहते हैं जापान के जो द्वीप है उसको देवता ने बनाए हैं और सूर्य देवी ने अपने पौत्रों को, यानी अपने पौत्रों को देश पर शासन करने के लिए भेजा है, बताया जाता है। इसमें यह मिथ जोड़ा गया है कि वर्तमान सम्राट तक सम्राटों की प्रत्येक और अटूट श्रृंखला रही है, इसलिए सम्राट को एक जीवित देवता माना जाएगा। भाई जापान में, जापान में क्या पहले राजा होते थे, तो जापान में जो राजा होगा ना उसको देवता माना जाएगा, इस प्रकार की परंपरा रही है। ठीक है, आपको पता होगा ना कि जापान में राज सत्ता रही है ना, राजा महाराजा होते थे तो वहां पर राज सत्ता होती थी। जब वहां पर राज सत्ता होती थी तो उसको क्या, जापान में राजा को क्या एक जीवित देवता माना जाएगा। ठीक है, इस मिथक का उपयोग आधुनिक काल में जापान को, यानी ये जो मिथक है इस प्रकार के जो रूढ़िवादी विचार हैं, इस मिथक का उपयोग आधुनिक काल में जापान को चीन और अन्य देशों से भिन्न और श्रेष्ठ रूप में चिन्हित करने के लिए किया गया था। यानी ये जो विचार है बताते हैं इसको चीन से अलग करने और अन्य देशों से अलग करने के लिए इस प्रकार के चीज़ें बताई गई। भाई जापान का जो निर्माण द्वीप है उसको देवता ने किया है, जापान के जो राजा है वह देवी सूर्यपुत्र के पौत्र हैं और जापान को जो राजा है वह देवता के समान इसको माना गया है। यह एक शक्तिशाली विचार था जिसने राजनीतिक संस्थाओं को रेखांकित किया और आ, समझा समझ के आकार दिया। यानी जापान में इस प्रकार के राजनैतिक और धार्मिक विचार थे कि भैया जापान का जो द्वीप है वह भगवान ने बनाया है, ईश्वर ने बनाया है और देवी सूर्य देवी के पौत्र जापान पर शासन करते हैं। जापान का जो सम्राट है वह एक जीवित देवता के समान है। इस प्रकार के जो विचार थे जापान में रहे, ये इस प्रकार के विचार जापान को चीन और अन्य देशों से अलग रखते हैं या अलग बनाते हैं। आगे देखिएगा, द्वितीय विश्व युद्ध के उत्तर उत्तरकालीन अकादमी लेखन ने जापान को मुख्यतः एकमात्र ऐसे एशियाई देश के रूप नहीं, आपको पता कि सेकंड वर्ल्ड वार के बाद यानी द्वितीय विश्व युद्ध के बाद जो जापान होता वह पूरी तरीके से बदल गया था। और कहें सेकंड वर्ल्ड वार के बाद जापान को मुख्य रूप से एकमात्र ऐसे देश एशिया देश के रूप में प्रस्तुत किया जिसका आधुनिकीकरण हुआ है। नहीं कह सकते कि जापान जो पहले था, यानी अगर मैं बोलूं सेकेंड वर्ल्ड वार से पहले का जापान और सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद का जापान में जमीन आसमान का फर्क है। यानी सेकंड वर्ल्ड वार से पहले का जो जापान था वो रूढ़िवादी था, बहुत ज़्यादा राजा महाराजा होते थे, बहुत ज़्यादा धार्मिक विचार था, रूढ़िवादी और पौराणिक कथाओं के चलता था। भाई द्वीप को राजा ने बनाया, भगवान ने बनाया है, जो राजा है वह ईश्वर के द्वारा भेजा गया है, जीवित देवता, इस प्रकार के चलते थे। लेकिन जब सेकंड वर्ल्ड वार उसके बाद आधुनिक जापान का निर्माण होता है, यानी द्वितीय विश्व युद्ध के बाद कह सकते हो आधुनिक जापान का निर्माण हुआ। आधुनिकीकरण दृष्टिकोण ने चीन और अन्य एशियाई देशों के अंतर को रेखांकित करने के लिए टकराव टकराव, किसानों, विद्रोहों और एक उपनिवेशी के रूप में जापान के अनुभव को नज़रअंदाज किया। यानी कह सकते हैं आधुनिकीकरण दृष्टिकोण जो था जापान का, आधुनिकीकरण का जो दृष्टिकोण 1945 के बाद यानी सेकंड वर्ल्ड वार के बाद आया, वह जो चीन, जो विशेषकर कह सकते हो कि जो चीन है या अन्य एशियाई जो देश हैं, इनको रेखांकित करने में कह सकते हो इन्होंने इनको नज़रअंदाज किया। किसको? जापान को। ठीक है, आगे देखिए, इन तर्कों इन तर्कों पर विशेष रूप से 1960 1970 के दशक में वियतनाम युद्ध के बाद सवाल उठाए गए कि जापान के विकास के अंतर संबंधों में समानताओं को देखने के लिए एक क्षेत्रीय संदर्भ में स्थिति को देखा जाए। कोरिया, ताइवान, चीन के कुछ भागों में जापान के उपनिवेशीकरण के निर्णायक तरीकों से जापानी इतिहास को आकार देने वाली घटनाओं को दिखाया गया। नहीं, जापान को जो अन्य लोग थे जैसे चीन है, वियतनाम है, कोरिया है, ये जापान को अपनी तरीके से, अपने एंगल से, अपने तरीके से बताने का प्रयास कर रहे थे। ठीक है, इसके उत्तर आधुनिकतावादी लेखकों ने जापान, यानी उत्तर आधुनिकतावादी जो लेखक थे उन्होंने जापान के बारे में, जापान की जो संस्थाएं थी या उनके विचारों की जांच करके, जिनका एक लंबा इतिहास था, उसका खंडन किया और दिखाया कि कैसे उनका निर्माण जापान ने आधुनिकीकरण किया। यानी जापान जो है अब वह पिछड़ा नहीं, बल्कि जो जापान है वह आधुनिकीकरण के रूप में उसका वर्णन किया गया है। अब सेकंड वर्ल्ड वार के बाद अन्य विद्वानों ने जापानी घटनाक्रम को वैश्विक परिदृश्य में देखा, यह भी देखा कि उन्होंने जापान को कैसे प्रभावित किया। मिसाल के तौर पर पूर्व आधुनिक काल में वैश्विक चांदी के प्रवाह के कारण चांदी का अभाव हुआ और जापानी शासक रेशम का उत्पादन करने के उपायों को अंजाम देने लगे जिसका आयात किया जा रहा था ताकि चांदी का बहिर्गमन कम हो जाए। बाद की इकाइयों में हम देखेंगे कैसे इन विचारों ने आधुनिक जापानी इतिहास में हमारी समझ को आकार दिया। नहीं, जापान पूरी तरीके से यह एक आधुनिक राष्ट्र के रूप में और इसमें बहुत सारा बदलाव आता है। कब आता भैया? सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद आता है। ठीक है, पूर्व एशियाई क्षेत्रों में चीनी संस्कृति के प्रारंभ प्रारंभिक प्रभुत्व का मतलब है कि चीनी प्रभाव ने इस क्षेत्र को आकार दिया और चीनी भाषा सभ्यता का वाहक और अभिजात वर्ग के लोगों की सार्वजनिक। देखो, जापान पर चीन का प्रभाव बहुत ज़्यादा रहा, ठीक है। मैंने पहले बताया कि जापान का चीन का प्रभाव बहुत ज़्यादा रहा। जो चीन की भाषा थी वह जापान के जो उच्च वर्ग था या जो पूंजीपति वर्ग था या अभिजात वर्ग था उसके लिए सार्वजनिक भाषा बन गई थी। नहीं, अमीर अमीर लोग ज़्यादातर चीनी भाषा में बात करते थे। जापान पर चीन का प्रभाव ज़्यादा रहा, ठीक है। आठवीं शताब्दी तक जापान ने प्रशासन और संस्कृति की भाषा के रूप में चीनी भाषा को, नहीं कह सकते आठवीं शताब्दी तक जो जापान था उसने प्रशासन में यानी शासन प्रशासन में और संस्कृति में चीनी भाषा को अपना लिया था। यानी जापान ने क्या था भैया, अगर कह सकते हो कि आठवीं शताब्दी तक जो जापान था वह शासन प्रशासन में या सांस्कृतिक चीज़ों में चीनी भाषा को अपनाया। जा, जापानी भाषा एक अक्षर बहुल पदों से युक्त और संयुक्त भाषा है और चीनी भाषा से बहुत अलग है। नहीं कह सकते जापानी जो भाषा है वह बिल्कुल चीनी भाषा से बिल्कुल अलग है, ठीक है। जो जापानी भाषा है, जापानी भाषा में चीनी भावचित्र यानी कांजी का इस्तेमाल, लेकिन दो वर्णमालाएं जिसका उपयोग उन्होंने चीनी भावचित्रों के साथ जापानी देखने के लिए जैसा यह बोली जाति के इस्तेमाल कर सकते। चीन के ज्ञान ने अभिजात वर्ग के चीनी सभ्यता को पहुंच दी। यानी चीन का जो ज्ञान था, क्योंकि चीनी भाषा जापान में थोड़ी बहुत बोली जाती थी, तो चीन का जो सभ्यता थी वह जापान तक पहुंची, लेकिन उन्होंने जो ज्ञान प्राप्त किया उसका प्रसारण व्यापक लोकप्रिय स्तर पर हुआ, क्योंकि स्थानीय वर्णमाला में लिखे गए ग्रंथों को उन लोगों द्वारा पढ़ा जा सके जो उच्च संस्कृति में शिक्षित नहीं थे। उदाहरण के लिए बौद्धिक धार्मिक उपदेशों को सरल शैली में लिखा, उपयोग करके लिखा गया जो उनकी शिक्षा सा सचित्र फैला था। यहाँ तक कि जिस तरह से किसान याचिकाएं लिखी गई वह कुलीन शैलियों के प्रभाव को दर्शाती हैं। उच्च संस्कृति के विचार अभिजात वर्ग, ये कह सकते जापान में चीनी भाषा का प्रभाव रहा, ये सच है, लेकिन धीरे धीरे कह सकते हैं जो जापानी भाषा थी उसका भी प्रभाव वहाँ पर देखने को मिलता है। लेकिन कह सकते हो कि चीनी भाषा का भी मिश्रण हमें वहाँ खूबी से और दिखाई पड़ता है, ठीक है। तो इतना तो मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट हमारा जो बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन जो बचा हुआ है, अगली क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है जिसमें हम 1.5 को देखेंगे, जापानी इतिहास का काल अवधिकरण, यानी जापान जो है उसका काल अवधि, यानी जापान को किस प्रकार से उसका जो इतिहास है उसको हम किस प्रकार से कई भागों में बांटते हैं, 1.5 को पढ़ेंगे, ये इंपॉर्टेंट रहेगा। अगला जो है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। उसके बाद हम देखेंगे 1.6 जो हमारा रहेगा शास्त्रीय जापान का निर्माण, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। दो पॉइंट है जिनको हम कल करेंगे और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैं बता रहा हूँ, क्योंकि इनको मैं कल ही पढ़ाऊँगा। और ठीक है, ये दो पॉइंट बता दिए और एक पॉइंट और है जिसको मैं पढ़ाऊँगा, ठीक है, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यानी तोकुगावा शासन की शक्ति का उद्भव 1.10, इसको भी मैं बताऊंगा। तोकुगावा शासन की जो शक्ति थी उसका उद्भव किस प्रकार से हुआ था, तो अगली क्लास कल होगी तो उसमें मैं इसको डिटेल में बता दूंगा, ठीक है, ये जितना बचा हुआ है, ठीक है। अब बेसिक जो था आज मैंने बता दिया है, कल और भी चर्चा करेंगे चैप्टर नंबर फर्स्ट के बारे में। और इस प्रकार से हमारा जो चैप्टर नंबर फर्स्ट रहेगा वो कल आगे चलता रहेगा, ठीक है।